जय हिंद। देखिए, सबसे पहले आपको तनाव नहीं लेना है, आपको बिल्कुल चिंता नहीं करनी है। अगर आपका इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट था, आप इस कंपनी के शेयर होल्डर हैं या थे, तो बिल्कुल तनाव नहीं लेना है। यह कंपनी सिर्फ डिलिस्ट हुई है, ऐसा बिल्कुल नहीं कहा गया है कि दोबारा रिलिस्ट नहीं होगी या रिलिस्ट नहीं हो सकती है। प्रबल संभावना है कि कंपनी दोबारा रिलिस्ट हो और उसके बाद फिर से इसका जो शेयर होल्डर हैं उनको उनके पोर्टफोलियो में शेयर शो करने लगे। अभी हम लेकर चलते हैं आपको बोर्ड पर, वहाँ बताएंगे कि अभी हुआ क्या है और आगे क्या हो सकता है। बिल्कुल तनाव नहीं लेना है, मैंने कहा भरोसा रखिए, आपका पैसा नहीं डूबेगा। आइए शुरू करते हैं। देखिए, सात अप्रैल के दिन यानी कि थर्सडे के दिन की बात है, जब मार्केट ओपन हुआ उस समय इस कंपनी का शेयर प्राइस ओपन हुआ था उनतीस रुपये पचपन पैसा पर और दोपहर के समय करीब अट्ठाईस रुपये के आसपास यह शेयर ट्रेड कर रहा था। तभी अचानक दोपहर के करीब बारह बजे के आसपास इसमें लोअर सर्किट लग गया। लोअर सर्किट क्यों लगा? क्योंकि जो इंसाइडर्स होते हैं उनको इस बात की भनक लग गई थी। कौन सी बात? यही बात कि एनसीएलटी का जो फैसला है वो आ जाने वाला है और उन्होंने लोगों ने दबा के माल बेचा होगा, तो जाहिर सी बात है लोअर सर्किट लगना स्वाभाविक था। लोअर सर्किट लग गया। जब लोअर सर्किट लग गया तो यहाँ पर तो आम निवेशक को अगर इस बात की पता चल भी जाती तो शेयर्स बेच के नहीं निकल सकते थे, इसलिए वो फंस गए। अब समझिए, एनसीएलटी का जो कोलकाता बेंच था, बेसिकली उसी के पास, उसी बेंच में यह कंपनी का विवाद चल रहा था। एनसीएलटी के कोलकाता बेंच की तरफ से शाम को थर्सडे के दिन ही सवा तीन बजे के बाद आसपास एक नोटिफिकेशन आता है, एक अनाउंसमेंट की जाती है कि एनसीएलटी ने बेसिकली rohit ferro का जो रेजुलेशन प्लान था उसको अप्रूव कर दिया है। यानी कि टाटा स्टील जो कंपनी है जिसने इस कंपनी को एक्वायर करने की बात कही थी, अब वह इसको आसानी से एक्वायर कर सकती है, इसको खरीद सकती है। अब समझिए, अकॉर्डिंग टू इस रेजुलेशन प्लान, यानी कि इस रेजुलेशन प्लान के तहत अब क्या होगा कि rohit ferro का जो शेयर कैपिटल उसको जीरो किया जाएगा, उसके बाद ये कंपनी पूर्णतः डिलिस्ट हो जाएगी। समझिए, सिर्फ डिलिस्ट होने की बात कही जा रही है, यह नहीं कहा गया है कि दोबारा यह कंपनी रिलिस्ट नहीं होगी, इसलिए आपको तनाव नहीं लेना है। अब समझिए, अमूमन हर तरह की कंपनी में देखा जाता है जो इस तरह के विवाद में होती है, चाहे आपने सिंटेक्स की बात देखी हो या वीडियोकॉन और लक्ष्मी विकास बैंक, सबके साथ ऐसा हुआ था कि जब कंपनी रेजुलेशन प्लान उसका एक्सेप्ट हुआ था तो उसका शेयर प्राइस जीरो हो गया था और वो डिलिस्ट हो गई थी, यानी कि आपके पोर्टफोलियो से शेयर गायब हो जाएगा। अब समझिए, यहाँ सेबी और एनसीएलटी दोनों का गलती है। सबसे पहले सेबी की गलती की हम बात करते हैं। जब सेबी को पता है कि कोई कंपनी एनसीएलटी में चल गई है और जब एनसीएलटी की तरफ से उसको अप्रूवल मिल जाएगा तो उसका शेयर कैपिटल जीरो हो जाएगा, कंपनी डिलिस्ट हो जाएगी, तो सेबी को ऐसा रूल बनाना चाहिए, क्योंकि इसमें नुकसान ज़्यादातर आम निवेशकों का होता है कि या तो अगर कंपनी डिलिस्ट होती है तो दोबारा रिलिस्ट हो तो उससे उस जो निवेशक है उनका पैसा बच जाएगा, और अगर दोबारा बाद में डिलिस्ट होने के बाद कंपनी रिलिस्ट नहीं होने वाली है तो इस बात की भनक जो निवेशक है उनको पहले दे दिया जाए कि आप अपना शेयर बेच के निकल जाइए क्योंकि आप फंस जाइएगा। लेकिन सेबी की तरफ से ऐसा कोई रूल नहीं है या सेबी ने ऐसा नहीं किया तो यह गलत बात है। और एनसीएलटी ने गलती ये किया कि शाम को सवा तीन बजे इसने अनाउंसमेंट किया, अगर इसके एक दिन पहले भी किया होता, अगर एक दिन पहले यह नोटिफिकेशन दे दिया होता तो ज़्यादातर लोगों के पैसे बच जाते, ज़्यादातर लोग अपने पैसे लेके निकल जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो तो एनसीएलटी और सेबी दोनों की गलती है। अब समझिए अब आगे क्या हो सकता है, उसके पहले एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि पूरा विवाद क्या है। आप समझिए जून 2021 में यह जो कंपनी है Rohit ferro tech NCLT के पास गई थी, एनसीएलटी में इसका विवाद चला गया था। देखिए एनसीएलटी होता क्या है, बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन आता है, मैं थोड़ा सा बता दूं कि एनसीएलटी एक संस्था है जिसका पूरा नाम होता है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल। जब किसी कंपनी के ऊपर कर्जा बहुत अधिक हो जाता है, यानी कि उसके असेट से भी अधिक कर्जा हो जाए और वो कर्जे को चुकाने में असमर्थ हो, तब एनसीएलटी आईबीसी यानी कि इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के तहत उस कंपनी पर एक इंसॉल्वेंसी रेजुलेशन प्रोसेस के तहत एक प्रक्रिया शुरू करती है, जिसमें कंपनी के जो सारे असेट्स होते हैं, जो रिजर्व होता है, उसको डाइल्यूट किया जाता है, उसको बेचकर कर्जा चुकाया जाता है और बाद में जो कंपनी उसको एक्वायर कर रही होती है उससे भी कुछ पैसा लेकर उस कंपनी को उसे दे दिया जाता है। तो यही सब इस कंपनी में साल भर से चल रहा था। फाइनली कल इसका हिसाब किताब बरोबर हो गया और एनसीएलटी की तरफ से कह दिया गया कि अब सब कुछ क्लियर हो गया है, अब टाटा स्टील इस कंपनी को एक्वायर कर लेगी। हुआ क्या था कि जब यह कंपनी एनसीएलटी के पास चली गई थी तो उस समय टाटा स्टील माइनिंग जो कंपनी है उसने इस कंपनी को एक्वायर करने के लिए बिडिंग प्लेस की थी और फाइनली एक साल तक इसका एसेट्स ओसेट्स जो होता है, जो रिजर्व होता है, उसको डाइल्यूट किया गया और तब कल जाकर इसको हरी झंडी मिल गई। अब समझिए मजे की बात यह है कि उस समय जब यह कंपनी एनसीएलटी में गई थी उस समय इस कंपनी का शेयर प्राइस तीन से साढ़े तीन रुपये के आसपास हुआ करता था और साल भर में कंपनी का शेयर प्राइस देखें तो आज अट्ठाईस रुपये के आसपास, मतलब कल तक जब यह कंपनी डिलिस्ट हुई उस समय तक अट्ठाईस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। मजे की बात यह भी है कि इसने बीच में उनसठ साठ रुपये के आसपास का हाई भी लगा लिया था, यानी कि पूर्ण रूप से निवेशकों को यहाँ फंसाया जा रहा था। और ये बात सही है कि शेयर बाज़ार में निवेशकों, आम निवेशक ही ज़्यादा फंसते हैं। मैं आपको एक बात कहता हूँ, अगर आपका किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट है तो आप जांच कीजिए कि वो कंपनी एनसीएलटी में तो नहीं है। नेट पर हर चीज़ उपलब्ध है, आपको पता लग जाएगा कि यह कंपनी एनसीएलटी में है या नहीं है। अगर एनसीएलटी में कोई कंपनी है तो आप जल्दी से जल्दी आप अपना पैसा निकाल लीजिए। काहे के लिए माथा पेची करना, दिमाग लगाना है कि बाद में कंपनी डिलिस्ट हो जाएगी तो रुपया नहीं मिलेगा, इसलिए पहले ही आप अपना बेच के सावधान हो जाइए। अब देखिए आगे क्या हो सकता है इस कंपनी में, तो आगे ये हो सकता है कि एक तो जो शेयर होल्डर्स का इसमें रुपया लगा हुआ है उनको रुपया लौटा दिया जाए। अगर रुपया नहीं लौटाया जाता है तो दूसरा ये हो सकता है कि कंपनी दोबारा रिलिस्ट हो, नया नाम से रिलिस्ट होगी, क्योंकि देखिए टाटा स्टील काफ़ी बड़ी कंपनी है, काफ़ी भरोसेमंद कंपनी है। पूरी संभावना है कि, कि यह जो Rohit ferro को एक्वायर करने जा रही है उसको दूसरे नाम से शेयर बाजार में रिलिस्ट करेगी और उसी प्राइस पर रिलिस्ट होगा। अगर मान लीजिए कंपनी रिलिस्ट होती है तो ये उसी प्राइस पर रिलिस्ट होगा जो प्राइस अभी जहाँ पर था और जहाँ पर इसको डिलिस्ट किया गया। तो इसलिए इस बात की प्रबल संभावना है कि यह कंपनी दोबारा रिलिस्ट होगी। रिलिस्ट होगी तो उसी प्राइस पर रिलिस्ट होगी जहाँ से बंद हुआ था, तो आपका पैसा वैसे भी नहीं डूबेगा। और अगर नहीं रिलिस्ट होते तो इस बात की भी संभावना है कि आपको आपके पैसे बुक वैल्यू पर शेयर के हिसाब से लौटा दिया जाए। देखिए क्या होता है, अब तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन फिलहाल यह बात सच है कि जब आपका शेयर आपके डीमेट अकाउंट नहीं दिख रहा है तो थोड़ा तनाव होगा, लेकिन आपको तनाव बिल्कुल नहीं लेना है। शेयर बाजार में आए हैं, ऐसे ही होता है, पैसा डूबता है, लेकिन फिर शेयर बाजार से ही आप पैसा कमाते भी हैं, इसलिए बिल्कुल तनाव नहीं लीजिए और भरोसा रखिए, जो होगा अच्छा होगा। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जहां मैं सबके सवाल का आसान भाषा में रिप्लाई देता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।